Welcome to next exam. आज है 13 मार्च 2023 और 13 मार्च 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री भारत की आधिकारिक यात्रा पर आ रहे हैं? तो अभी जापान के प्राइम मिनिस्टर फूमियो किशिदा इसी 20 मार्च को भारत की आधिकारिक यात्रा पर आ रहे हैं। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आप इमेज में देखिए, ये हैं फूमियो किशिदा, ये जापान के प्राइम मिनिस्टर हैं और अभी 20 मार्च को ये भारत की यात्रा पर आएंगे। अब जापान, तो ये है मैप में जापान। जापान की कैपिटल क्या है? टोक्यो। जापान की करेंसी क्या है? येन। और जापान के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? फूमियो किशिदा। अभी भारत और जापान के बीच संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास धर्म गार्जियन शुरू हुआ है। भारत जापान को पीछे छोड़कर वैश्विक स्तर पर तीसरा सबसे बड़ा ऑटो बाजार बना है। भारत और जापान के बीच संयुक्त अभ्यास बेर गार्जियन 2023 अभी संपन्न हुआ और मालाबार एक्सरसाइज 2022 जापान में हुई। इतना आप जापान के बारे में याद रखिए। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूं, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन की संसद में नए प्रीमियर के रूप में कैसे नामित किया गया है? तो चाइना में प्रीमियर हुआ करते हैं, जैसे इंडिया में प्राइम मिनिस्टर होते हैं उसी तरह चाइना में प्रीमियर होते हैं। वहां प्राइम मिनिस्टर को प्रीमियर कहते हैं। तो चीन की संसद में नए प्रीमियर ले कियांग नामित हुए हैं। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। और चाइना की तीसरी बार प्रेसिडेंट बन गए हैं जे जिनपिंग। जे जिनपिंग ने तीसरी बार प्रेसिडेंट पद की शपथ ले ली है। वहां पे सर्वोच्च पावर प्रेसिडेंट के पास होती है और प्रीमियर बने हैं ले कियांग। ये हैं ले कियांग, ये चाइना की संसद में अब नए प्रीमियर बने हैं। अब चाइना, तो ये है मैप में चाइना। चाइना की कैपिटल क्या है? बीजिंग। चाइना की करेंसी क्या है? रेनमिनबी। और चाइना के प्रेसिडेंट कौन है? जे जिनपिंग। और नए प्रीमियर कौन बने हैं? ले कियांग। अब ये चीन ने संचार उपग्रह जोंगसिंग 26 का प्रक्षेपण किया।
चीन ने अमेरिका में अपने दूत चिन मांग को नया विदेश मंत्री बनाया है। वैज्ञानिक पत्रों के प्रकाशन में चाइना टॉप पर रहा है। चीन ने अपने अंतरिक्ष स्टेशन के लिए मेंगटियन नामक लैब मॉड्यूल लॉन्च किया है और चीन ने कोविड के खिलाफ पहला इनहेलेबल वैक्सीन लॉन्च किया है। इतना आप चाइना के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के द्वारा हिंद महासागर क्षेत्र में ट्रुपेक्स 2023 अभ्यास आयोजित किया गया? तो अभी अपने देश भारत के द्वारा हिंद महासागर क्षेत्र में ट्रुपेक्स 2023 अभ्यास आयोजित किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, ये भारतीय नौसेना के द्वारा आयोजित किया गया है। अच्छा, अभी भारत ने दुनिया का पहला बाँस बैरियर लगाया है। भारत ने इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस बनाने का प्रस्ताव दिया है। आईएमएफ के अनुसार भारत में 2023 में वैश्विक विकास में 15% योगदान देने की क्षमता है और दुग्ध उत्पादन में दुनिया का नंबर वन देश अपना देश भारत बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुर्लभ पतंगे की प्रजाति माइम्यूसेमिया सिलोनिका को किस राज्य में देखा गया है? तो माइम्यूसेमिया सेलोनिका ये पतंगे की एक दुर्लभ प्रजाति है और इसे अभी केरल में देखा गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। और अभी से पहले 127 साल पहले इसे श्रीलंका में देखा गया था। 127 साल के बाद अब इसे केरल में देखा गया है। अब केरल तो ये है मैप में केरल। केरल की कैपिटल क्या है? तिरुवनंतपुरम। केरल के चीफ मिनिस्टर कौन है? पिनरई विजयन। और केरल के गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। आरिफ मोहम्मद खान ने ही अभी केरल में वन स्कूल वन आईएएस योजना शुरू की थी। केरल में अट्टुकल पोंगल धूमधाम से मनाया गया है। केरल में मंदिर में अनुष्ठान कर्तव्यों को पूरा करने के लिए रोबोटिक हाथी पेश किया गया है। मैन होल साफ करने के लिए रोबोटिक स्कैवेंजर्स का उपयोग करने वाला पहला राज्य केरल बना है। और क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला देश का पहला हाईकोर्ट केरल हाईकोर्ट बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने इलीगल माइग्रेशन बिल पेश किया है? तो अभी यूके ने इलीगल माइग्रेशन बिल पेश किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अवैध अप्रवासन को रोकने के लिए यूके ने इलीगल माइग्रेशन बिल पेश किया है। अब यूके तो ये है मैप में यूके। यूके की कैपिटल क्या है? लंदन। यूके की करेंसी क्या है? पाउंड स्टर्लिंग। और यूके के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? ऋषि सुनक। अभी पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी को यूके के द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट ऑनर से सम्मानित किया गया।
जागृति यादव एक दिन के लिए भारत में यूके की उच्चायुक्त बनी। यूके ने अमीरों के लिए कर में कटौती के प्रस्ताव को रद्द कर दिया। लंदन में दादाभाई नौरोजी के घर को ब्लू प्लेग सम्मान मिला है और ब्रिटेन ओमिक्रोन वेरिएंट के लिए वैक्सीन बनाने वाला पहला देश बन गया है। इतना आप यूके के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्य चुनाव आयुक्त ने कहा वोट फेस्ट 2023 का उद्घाटन किया है? तो हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त हैं राजीव कुमार। इन्होंने अभी बेंगलुरु में वोट फेस्ट 2023 का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। चुनाव प्रक्रिया के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने बेंगलुरु में वोट फेस्ट 2023 का उद्घाटन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने बीएसएफ भर्ती में पूर्व अग्निवीरों के लिए कितने प्रतिशत आरक्षण की घोषणा की? तो जो बीएसएफ की भर्ती होती है उसमें पूर्व अग्निवीरों के लिए 10 परसेंट की घोषणा अभी केंद्र सरकार ने की। पूर्व अग्निवीरों को 10 परसेंट आरक्षण दिया जाएगा बीएसएफ की भर्ती में, ये घोषणा की है केंद्र सरकार ने। अच्छा, बीएसएफ तो बीएसएफ यानी कि बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, इसकी स्थापना कब हुई? 1965 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे डायरेक्टर जनरल कौन है? सुजॉय लाल थाउसेन। कौन है? सुजॉय लाल थाउसेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसानों के वित्त पोषण के लिए किस बैंक ने केंद्रीय भंडारण निगम के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? तो किसानों के वित्त पोषण के लिए अभी पंजाब नेशनल बैंक ने केंद्रीय भंडारण निगम के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर किए। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एमओयू यानी कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, और एक टर्म होता है एमओयू और एक टर्म होता है एमओए। इन दोनों में अंतर क्या होता है? एमओयू यानी कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग और एमओए मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन। जब किसी भी कंपनी के साथ या किसी देश के साथ कोई भी डील इनिशियल स्टेज में होती है तो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन होता है, और जब डील फाइनल हो जाती है तो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन साइन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एनएसएसी की छठी बैठक की अध्यक्षता कौन करेंगे? तो केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल अभी एनएसएसी की छठी बैठक की अध्यक्षता नई दिल्ली में करेंगे। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। एनएसएसी यानी कि नेशनल स्टार्टअप एडवाइजरी काउंसिल, क्या है? National startup advisory council.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे एलआईसी का अंतरिम चेयरमैन नियुक्त किया गया? तो अभी सिद्धार्थ मोहंती को एलआईसी का अंतरिम चेयरमैन नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये है सिद्धार्थ मोहंती और इन्हीं को एलआईसी का अंतरिम चेयरमैन नियुक्त किया गया है। अच्छा, एलआईसी इसकी स्थापना कब हुई? 1956 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? मुंबई में। और अब इसके इंटरिम चेयरमैन बन गए हैं सिद्धार्थ मोहंती। अभी एएमई इकाई की कमान संभालने वाली पहली महिला अधिकारी गीता राणा बनी। एक्सिस म्यूचुअल फंड का नया MD and CEO bag Gop Kumar को नियुक्त किया गया। प्रामेरिका लाइफ इंश्योरेंस ने पंकज गुप्ता को एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया। एस एस दुबे ने लेखा महानियंत्रक के रूप में कार्यभार संभाला है और सशस्त्र सीमा बल का महानिदेशक रश्मि शुक्ला को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक ने आधार हाउसिंग फाइनेंस के साथ सह उधार साझेदारी की है? तो अभी यस बैंक ने आधार हाउसिंग फाइनेंस के साथ सह उधार साझेदारी की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब यस बैंक इसकी स्थापना कब हुई? 2004 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? मुंबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? सुनील मेहता। कौन है? सुनील मेहता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पार्किंग के लिए डिजिटल करेंसी स्वीकार करने वाली भारत की पहली मेट्रो कौन सी बनी है? तो कोच्चि मेट्रो अभी पार्किंग के लिए डिजिटल करेंसी एक्सेप्ट करने वाली देश की पहली मेट्रो बन गई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में H three N two influenza virus से पहली मौत दर्ज की गई? तो अभी कर्नाटक में H three N two influenza virus से पहली डेथ हुई है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। H three N two influenza virus, इससे अभी इंडिया में 90 मामले मिले हैं, इससे 90 लोग प्रभावित हुए हैं और पहले मामले की मृत्यु कर्नाटक में हुई है। ये जो वायरस है इससे अभी 15 साल से कम उम्र के बच्चों को ज्यादा प्रभावित हुए हैं और जो डेथ हुई है वो एज्ड व्यक्ति की डेथ हुई है। तो कर्नाटक में इससे पहली डेथ हुई है। अब कर्नाटक तो ये है मैप में कर्नाटक। कर्नाटक की कैपिटल क्या है? बेंगलोर। कर्नाटक की चीफ मिनिस्टर कौन है? बसवराज बोम्मई। और कर्नाटक के गवर्नर कौन है? थावर चंद्र गहलोत। अभी कर्नाटक ने चौवन साल बाद संतोष ट्रॉफी जीती है। प्रधानमंत्री मोदी ने कर्नाटक में शिवमोगा हवाई अड्डे का उद्घाटन किया। ये 400 करोड़ रुपए की लागत से हवाई अड्डा बना है और ये कमल के आकार में बनाया गया है। कर्नाटक सरकार ने अमृत नगरोत्थान योजना की घोषणा की है। कर्नाटक के मुख्यमंत्री ने 108 नम्मा क्लिनिक लॉन्च किए हैं। कर्नाटक में एशिया का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर कारखाना खोला गया है। अच्छा, कर्नाटक में यक्षगढ़ और डोलू कुनीता ये दो डांस फेमस हैं। कर्नाटक में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? बांदीपुर, अंसी, नगरहोल, बनरकट्टा और कुद्रेमुखा नेशनल पार्क, ये कर्नाटक के इंपोर्टेंट नेशनल पार्क हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने बेंगलुरु मैसूर एक्सप्रेसवे का उद्घाटन किया? तो बेंगलुरु मैसूर एक्सप्रेसवे, इसका उद्घाटन अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। यह है बेंगलुरु मैसूर एक्सप्रेसवे और इसका उद्घाटन अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार भूस्खलन सूचकांक में कौन शीर्ष पर रहा? तो उत्तराखंड का टेहरी और रुद्रप्रयाग, ये दोनों भूस्खलन सूचकांक में टॉप पर रहे हैं। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है, उपयुक्त दोनों। भूस्खलन से सबसे ज्यादा डेथ और भूस्खलन के सबसे ज्यादा मामले टेहरी और रुद्रप्रयाग में दर्ज किए गए। तो भूस्खलन सूचकांक में ये दोनों जिले टॉप पर रहे हैं। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री मोहिद्दीन यासीन को भ्रष्टाचार के आरोप में गिरफ्तार किया गया? तो मलेशिया के पूर्व प्रधानमंत्री मोहिद्दीन यासीन को भ्रष्टाचार के आरोप में अरेस्ट किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में कैसे देश का पहला इलेक्ट्रिक तीर्थ यात्रा गलियारा मिलेगा? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज के इस वीडियो का टारगेट है 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.